नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube चैनल पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने
Redmi Mi Max 2
पर इनकमिंग कॉल प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे कर सकते हैं। अगर दोस्तों इनकमिंग कॉल पे आपको किस तरह का दिक्कत इश्यू आ रहा है तो दोस्तों आप इस वीडियो को देखें और दोस्तों यहाँ पर प्रॉब्लम को भी सॉल्व कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों इनकमिंग कॉल यदि आप रिसीव नहीं कर पाते तो काफ़ी सारा दिक्कतें आपको आ जाते हैं। ठीक है, आप किसी आ, कोई आपको कॉल करने की कोशिश करते और अब तक इनकमिंग कॉल नहीं आ पाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे दोस्तों प्रॉब्लम किस वजह से हो रहा है, कैसे प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, तो उसका पूरा सॉल्यूशन मैं आपको इस वीडियो पर देने वाला हूँ। तो सॉल्यूशन करने के बाद आपका जो प्रॉब्लम है वो भी डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, तो आप सिंपली यहाँ पर जितने भी सॉल्यूशन है उसको फॉलो करें और उसके बाद दोस्तों आपका जो भी इशू है वो फिक्स ज़रूर हो जाएगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को क्लिक करें। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं इसका सबसे पहला सॉल्यूशन।
तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको यहाँ पर कुछ चीज़ें हैं वो ध्यान पे रखना ज़रूरी है जब भी आपको इनकमिंग कॉल पे कोई दिक्कत आ जाते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पर आपका जो इनकमिंग कॉल है, ठीक है, तो आपके डिवाइस पर भी इनकमिंग सर्विस जो है वो होना चाहिए अवेलेबल। ठीक है, यदि आपका बैलेंस ख़त्म हो चुका है तो रिचार्ज वगैरह आपको करना होगा टाइम टू टाइम, वरना आपका इनकमिंग कॉल बंद हो सकते हैं। ठीक है, तो उसको आप एक बार ज़रूर चेक करें। यदि आपके पास बैलेंस है तो कोई दिक्कत नहीं है, सिर्फ यहाँ पर प्रॉब्लम जो है वो आपको इनकमिंग कॉल पे ही है, तो इस वीडियो को देख लीजिएगा। ठीक है, तो सबसे पहले तो आपको यहाँ पर क्या करना है, ठीक है, सॉल्यूशन के लिए, तो दोस्तों उसके लिए दोस्तों आप जाइए सेटिंग पर। ठीक है, सेटिंग पर जाके कुछ हम सॉल्यूशन और आ, सेटिंग्स सब करते हैं। तो उसके बाद आपको नीचे में जाके एप्लीकेशन को ओपन करना है, उसके बाद जाना है मैनेज ऐप पर। यहाँ पे जाने के बाद दोस्तों आपको मिलेगा नीचे में फ़ोन सर्विस। फ़ोन सर्विस पर जाते ही आपको कर देना है फोर्स स्टॉप, क्लिक ओके। उसके बाद क्लियर डेटा पर जाके क्लियर ऑल डेटा करके ओके करना है। उसके बाद आपको जाना है ऐप परमिशन के अंदर पे, तो परमिशंस, ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों परमिशंस ऑलरेडी अलाउ रहेगा। ठीक है, जाइए नोटिफिकेशंस के अंदर पे। नोटिफिकेशंस पर जाने के बाद दोस्तों कॉल अलर्ट्स, ठीक है, अलर्ट्स पर आप जाइए। उसके बाद आपका जो इम्पोर्टेंस है वो है हाई पे सेट होना चाहिए इम्पोर्टेंस, ताकि साउंड भी करे आपके स्क्रीन पर पॉपअप भी हो। ठीक है, आप देख सकते हैं यहाँ पर मेक साउंड एंड पॉपअप, तो दोनों यहाँ पर इनेबल होना चाहिए।
ये करने के बाद दोस्तों आपका जो यहाँ पर लॉक स्क्रीन नोटिफिकेशन है उसको भी अलाउ कर दीजिए, ठीक है। Show all notifications in contacts contents on lock screen. तो ये करने के बाद दोस्तों आप डिवाइस को एक बार रिस्टार्ट कीजिए। रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों चेक कीजिए, प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा। यदि प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है तो अच्छी बात है, उसके बाद भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है तो आप दोस्तों सेटिंग पर जाइए अपने कॉल के, पहले तो डायलर को ओपन कीजिए, उसके बाद थ्री लाइंस पर क्लिक करके कॉल सेटिंग पर जाइए। यहाँ जाने के बाद आपका जो कॉल बेरिंग है, ठीक है, आपको उसमें जाना है। तो कॉल बेरिंग आपको मिलेगा एडवांस सेटिंग पर। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा आ, कॉल बेरिंग का ऑप्शन कहा, ठीक है, नीचे में कॉल बेरिंग। तो कॉल बेरिंग पर जाके आपको चेक करना है कोई भी यहाँ पर कॉल बेरिंग इनेबल है या नहीं है। अगर आपने आ, या तो फिर किसी ने भी, ठीक है, कॉल बेरिंग को इनेबल कर दिया है तो आपको जाके ऑफ करना होगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन पे ऑल इनकमिंग कॉल्स, यदि आप इस बटन को बंद ऑन कर देते हैं तो सभी इनकमिंग कॉल्स बंद हो जाएगा एक साथ, ठीक है। तो आपको वो जाके चेक करना है और यदि ऑन है तो इसको बंद कर लीजिएगा। बंद करने के बाद आपका प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो यह सब सॉल्यूशन आप यहाँ पर कर सकते हैं Incoming Call Problem को सॉल्व करने के लिए। साथ ही साथ दोस्तों आप डिवाइस के सॉफ्टवेयर को भी फिक्स कर सकते हैं, ठीक है। आई मीन डिवाइस सॉफ्टवेयर को अपडेट कर सकते हैं। यदि आप डिवाइस सॉफ्टवेयर को अपडेट करते हैं तो दोस्तों आपका जो इनकमिंग कॉल का प्रॉब्लम है वो सॉल्व जरूर हो जाएगा। Incoming Call Problem Solved करने के लिए आपको अपडेट सॉफ्टवेयर जो करना है वो अबाउट फ़ोन पर करना है, ठीक है। उसमें जाइए और सॉफ्टवेयर को अपडेट करें। सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगा। बाय एनी चांस मान लीजिए सॉल्व नहीं होते प्रॉब्लम, तो फिर दोस्तों आपके पास फैक्ट्री रीसेट करने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर जो भी मैंने आपको सॉल्यूशन बताया उसको फॉलो कर दीजिए तो फैक्ट्री रीसेट करना आपको नहीं पड़ेगा। तो बस यह सब सॉल्यूशन है Incoming Call Problem को फिक्स करने के लिए और उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद होगा। और आज की इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। यदि इसके रिलेटेड आपको कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी इशू है तो आप हमें comment सेक्शन पर बता सकते हैं प्रॉब्लम क्या है, एग्जैक्ट जो प्रॉब्लम आपको आ रहा है वो आप हमें बता सकते हैं, ठीक है, डिटेल्स के साथ। तो आज के इस वीडियो पर बस इतना ही। Thanks for watching.